Bantu Mera Dost. बंटू को आँख से दिखता नहीं है। वो लकड़ी पकड़े छोटे-छोटे कदम रखता आ रहा है। मुन्ना अपने ऊधमी दोस्तों के साथ रास्ते में खड़ा था।
तुमको एक खेल दिखाऊँ?
उसने अपने दोस्तों से कहा और उसने एक नुकीला पत्थर बंटू के रास्ते में रख दिया। नेत्रहीन बंटू पत्थर से जा टकराया और धड़ाम से गिरा। मुन्ना और उसके साथी खूब हंसे।
क्यों हँसते हो?
बंटू चिल्लाया। बंटू को काफ़ी चोट लगी, मगर मुन्ना ने ध्यान नहीं दिया। वो हंसता हुआ खेतों की तरफ़ चला गया। मुन्ना रास्ते में था कि बहुत ज़ोर से आंधी आई, धूल भरी आंधी। मुन्ना घर की ओर भागा, मगर बहुत सारी धूल उसकी आँखों में भर गई थी। मुन्ना ने आँखों को मला। आँखों में तेज जलन होने लगी। मुन्ना घर आया। उसकी आँखों में बहुत जलन थी। अम्मा ने उसकी आँखों को पानी से धोया। हाँ, हाँ।
पर जलन कम नहीं हुई। अम्मा मुन्ना को डॉक्टर के पास ले गईं। उन्होंने आँख से कूड़ा निकालकर, दवा डालकर मुन्ना की दोनों आँखों पर पट्टी बाँध दी। अम्मा मुन्ना का हाथ पकड़कर घर ले आईं और उसे बिस्तर पर लिटा दिया। कहा, उठना मत। मगर मुन्ना नहीं माना। वो धीरे से उठा और दीवारें टटोलता हुआ बाहर आ गया। बाहर आते ही एक ईंट से टकराकर मुन्ना गिरा और चिल्लाया।
उठो भाई, क्या चोट लग गई?
बंटू मुन्ना को उठाने की कोशिश कर रहा था।
अ, अ, अ,
कौन हो तुम?
खड़े होते हुए मुन्ना ने पूछा।
मैं बंटू हूँ।
बंटू ने बताया।
बंटू, तुमने उठाया मुझे, पर मैंने तो तुम्हें गिराया था।
मुन्ना ने कहा।
कोई बात नहीं।
मैं अम्मा को बुलाता हूँ। अम्मा, अम्मा।
आवाज़ सुनकर अम्मा दौड़ी आईं। उन्होंने मुन्ना का हाथ पकड़ा और उसे अंदर ले गईं। मुन्ना अपने किए पर दुखी था। उसने फिर बंटू को कभी परेशान नहीं किया। बंटू को आँख से दिखता नहीं है।
बंटू को आँख से दिखता नहीं है।
वह लकड़ी पकड़े
वह लकड़ी पकड़े
छोटे-छोटे कदम रखता
छोटे-छोटे कदम रखता
आ रहा है।
आ रहा है।
मुन्ना अपने ऊधमी दोस्तों के साथ
मुन्ना अपने ऊधमी दोस्तों के साथ
रास्ते में खड़ा था।
रास्ते में खड़ा था।
तुमको एक खेल दिखाऊँ?
तुमको एक खेल दिखाऊँ?
उसने अपने दोस्तों से कहा।
उसने अपने दोस्तों से कहा।
और उसने
और उसने
एक नुकीला पत्थर
एक नुकीला पत्थर
बंटू के रास्ते में रख दिया।
बंटू के रास्ते में रख दिया।
नेत्रहीन बंटू
नेत्रहीन बंटू
पत्थर से जा टकराया
पत्थर से जा टकराया
और धड़ाम से गिरा।
और धड़ाम से गिरा।
मुन्ना और उसके साथी खूब हंसे।
मुन्ना और उसके साथी खूब हंसे।
क्यों हँसते हो?
क्यों हँसते हो?
बंटू चिल्लाया।
बंटू चिल्लाया।
बंटू को काफ़ी चोट लगी।
बंटू को काफ़ी चोट लगी।
मगर मुन्ना ने
मगर मुन्ना ने
ध्यान नहीं दिया।
ध्यान नहीं दिया।
वह हंसता हुआ
वह हंसता हुआ
खेतों की तरफ़ चला गया।
खेतों की तरफ़ चला गया।
मुन्ना रास्ते में था
मुन्ना रास्ते में था
कि बहुत ज़ोर से आंधी आई।
कि बहुत ज़ोर से आंधी आई।
धूल भरी आंधी।
धूल भरी आंधी।
मुन्ना घर की ओर भागा।
मुन्ना घर की ओर भागा।
मगर बहुत सारी धूल
मगर बहुत सारी धूल
उसकी आँखों में भर गई थी।
उसकी आँखों में भर गई थी।
मुन्ना ने आँखों को मला।
मुन्ना ने आँखों को मला।
आँखों में तेज जलन होने लगी।
आँखों में तेज जलन होने लगी।
मुन्ना घर आया।
मुन्ना घर आया।
उसकी आँखों में बहुत जलन थी।
उसकी आँखों में बहुत जलन थी।
अम्मा ने
अम्मा ने
उसकी आँखों को पानी से धोया।
उसकी आँखों को पानी से धोया।
पर जलन कम नहीं हुई।
पर जलन कम नहीं हुई।
अम्मा मुन्ना को
अम्मा मुन्ना को
डॉक्टर के पास ले गईं।
डॉक्टर के पास ले गईं।
उन्होंने
उन्होंने
आँख से कूड़ा निकालकर
आँख से कूड़ा निकालकर
दवा डालकर
दवा डालकर
मुन्ना की दोनों आँखों पर
मुन्ना की दोनों आँखों पर
पट्टी बाँध दी।
पट्टी बाँध दी।
अम्मा मुन्ना का हाथ पकड़कर
अम्मा मुन्ना का हाथ पकड़कर
घर ले आईं।
घर ले आई।
और उसे
और उसे
बिस्तर पर लिटा दिया।
बिस्तर पर लिटा दिया।
कहा उठना मत।
कहा उठना मत।
मगर मुन्ना नहीं माना।
मगर मुन्ना नहीं माना।
वह धीरे से उठा।
वह धीरे से उठा।
और दीवारें टटोलता हुआ
और दीवारें टटोलता हुआ
बाहर आ गया।
बाहर आ गया।
बाहर आते ही
बाहर आते ही
एक ईंट से टकराकर
एक ईंट से टकराकर
मुन्ना गिरा।
मुन्ना गिरा
और चिल्लाया।
और चिल्लाया,
उठो भाई।
उठो भाई,
क्या चोट लग गई?
क्या चोट लग गई?
बंटू मुन्ना को उठाने की
बंटू मुन्ना को उठाने की
कोशिश कर रहा था।
कोशिश कर रहा था।
कौन हो तुम?
कौन हो तुम?
खड़े होते हुए
खड़े होते हुए
मुन्ना ने पूछा।
मुन्ना ने पूछा,
मैं बंटू हूँ।
मैं बंटू हूँ।
बंटू ने बताया।
बंटू ने बताया।
बंटू तुमने उठाया मुझे।
बंटू, तुमने उठाया मुझे,
पर मैंने तो तुम्हें गिराया था।
पर मैंने तो तुम्हें गिराया था।
मुन्ना ने कहा।
मुन्ना ने कहा,
कोई बात नहीं।
कोई बात नहीं,
मैं अम्मा को बुलाता हूँ।
मैं अम्मा को बुलाता हूँ।
आवाज़ सुनकर
आवाज़ सुनकर
अम्मा दौड़ी आईं।
अम्मा दौड़ी आई।
उन्होंने मुन्ना का हाथ पकड़ा
उन्होंने मुन्ना का हाथ पकड़ा
और उसे
और उसे
अंदर ले गईं।
अंदर ले गई।
मुन्ना अपने किए पर
मुन्ना अपने किए पर
दुखी था।
दुखी था।
उसने फिर बंटू को
उसने फिर बंटू को
कभी परेशान नहीं किया।
कभी परेशान नहीं किया।
Bantu Mera Dost.